दोस्तों, Bihar Post Matric Scholarship को लेकर काफ़ी सारे बच्चों का यूजर आईडी पासवर्ड मिलना शुरू हो चुका है। ऐसे में बहुत सारे ऐसे बच्चे भी हैं जिन्होंने फॉर्म को फाइनलाइज भी किया है। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनका फॉर्म फाइनलाइज नहीं हो रहे हैं। रीजन ये है कि जब वो अपना स्टेटस चेक करते हैं तो कहीं ना कहीं उसका जो फॉर्म है वो रिजेक्ट हो चुके हैं। जैसे मेरे स्थिति में इन कैंडिडेट का देखेंगे, कास्ट सर्टिफिकेट जो है रिजेक्ट कर दिए गए। रीजन ये है कि ये बच्चे ऑलरेडी बीसी कैटेगरी से है, लेकिन इन्होंने ऑनलाइन पंजीकरण जब किया था उस समय इन्होंने अपना कैटेगरी गलत कर दिया था। इन्होंने ईबीसी के माध्यम से आवेदन किया था, जिस कारण से इनका कास्ट सर्टिफिकेट देखेंगे वो रिजेक्ट कर दिए गए हैं। बाकी बहुत सारे डिटेल इनका जो है वेरीफाई हो चुके हैं। रेसिडेंट इनका पेंडिंग है, साथ ही साथ यहाँ पर इनका इनकम सर्टिफिकेट भी पेंडिंग है और कास्ट सर्टिफिकेट रिजेक्ट हो चुके हैं। तो इस video में प्रॉपर बात करेंगे कि वैसे बच्चे जिन्होंने फॉर्म को अप्लाई किया है उनका यूजर आईडी पासवर्ड भी मिल चुका है, लेकिन वो जब एप्लीकेशन स्टेटस चेक करते हैं तो कहीं ना कहीं उनका फॉर्म रिजेक्ट हो चुके हैं किसी कारण से। तो वैसे स्थिति में फॉर्म को कैसे आप सुधार करेंगे, जिसकी कंप्लीट प्रोसेस इस video में बताई जाएगी। इस video को लाइक शेयर जरूर करें। चाहते हैं लगातार इस प्रकार की अपडेट आप तक मिलती रहे तो चैनल को Subscribe करें, आने वाली सारी अपडेट की जानकारी आपको मिल पाएगी। इसके लिए सबसे पहले आपको आना होगा इनका ऑफिशियल website Bihar Post Matric का, या इसका डायरेक्ट लिंक हमारे official website online update S T M dot in पर भी मिल जाएगा, जहां पर देखेंगे Bihar Post Matric Scholarship 2023 apply का लिंक मिलता है, जिस पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको पूरी जानकारी इस स्कॉलरशिप के रिगार्डिंग बताई गई, जिसको देख सकते हैं। और सबसे पहला काम आपको कर लेना है, अपना एप्लीकेशन स्टेटस चेक कर लेना है, जिसका लिंक आपको यहाँ पर मिल जाएगा एप्लीकेशन स्टेटस का, जहाँ पर आपको देख लेना है कि फॉर्म आपका किस कारण से रिजेक्ट हुए हैं। रिजेक्ट अगर हुए हैं तो यहाँ पर आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। साथ ही साथ अब जो है आपको यूजर आईडी पासवर्ड भी मिल रहा है, तो अगर आपको मिल चुका है तो सही है, नहीं मिला है तो यहाँ से अपना यूजर आईडी पासवर्ड को फॉरगेट कर लेंगे और यहाँ पर लॉगिन वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप लॉगिन वाले विकल्प पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर सबसे पहले जो यूजर आईडी आपको मिला है उसको डालेंगे, अन्यथा यहाँ से फॉरगेट कर सकते हैं यूजर आईडी पासवर्ड को, और इस कैप्चा कोड को फिल करना है, लॉगिन वाले विकल्प पर क्लिक करना है। लॉगिन करने के बाद इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। सबसे पहला काम आपको करना होगा, आपको अपना पर्सनल डिटेल अपडेट करना होगा, जिसके लिए अपडेट पर्सनल डिटेल वाले विकल्प पर जब आप क्लिक करेंगे तो इसमें जो आपने रजिस्ट्रेशन करते वक्त जो भी जानकारी आपने फिल किया था तो यहाँ पर देखेंगे आपके सभी पर्सनल डिटेल देखने को मिलता है। सबसे पहले हमने आपको यहाँ पर क्लियर किया कि इनका जो कैटेगरी था वो गलत है, क्योंकि इन्होंने ईबीसी के माध्यम से आवेदन किया है। एक्चुअल में इनका कैटेगरी जो है बीसी है, क्योंकि ये यादव कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, फादर के नाम से आप देख पा रहे होंगे। तो उस स्थिति में पहले आपकी जो भी गलती होगी उससे पर्सनल डिटेल में आकर क्लिक जब करेंगे, हो सकता है आपके सामने भी लॉगआउट कर दिया जाए, तो पुनः दोबारा से आईडी पासवर्ड डालकर कैप्चा को डालकर लॉगिन करेंगे।
उसके बाद जो भी आपका कास्ट होगा यहाँ से आप अपना कास्ट का नाम को सुधार लेंगे। जो भी गलती होगी उस गलती को यहाँ से आपको सुधारना है और पर्सनल डिटेल में जो जानकारी आपकी फिल नहीं होगी वो जानकारी को आपको फिल करना है। फिर आपको आना है यहाँ पर आपकी जो भी एड्रेस और कम्युनिकेशन डिटेल है जिसमें आपको अपना पूरा एड्रेस को यहाँ पर मेंशन करना है और एक ऑप्शन यहाँ पर मिलता है अपडेट का, जिस पर क्लिक करके अपनी डिटेल को अपडेट करेंगे। फिर एक ऑप्शन मिलता है गो टू होम का, जिस पर क्लिक करना है। अब जिन कैंडिडेट को यहाँ पर अगर बैंक डिटेल में कोई अपडेट करना है या डिटेल आपकी गलत होने के कारण रिजेक्ट किए गए हैं तो यहाँ पर बैंक डिटेल वाले विकल्प पर आप क्लिक करेंगे। उसी अनुसार आपको देख लेना है कि अगर मान लीजिए आपका जाति आवासीय आय के कारण रिजेक्ट किए गए हैं तो सर्टिफिकेट को भी आपको अपडेट करना होगा, जिसके लिए एक ऑप्शन मिलता है सर्टिफिकेट डिटेल, जिस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं, थोड़ा सा वेट करेंगे, आपके सामने ये डैशबोर्ड आएगा, जिसमें आपको ध्यान रखना है कि किस कारण से आपका फॉर्म रिजेक्ट किए गए हैं। जैसे अगर मान लीजिए इन कैंडिडेट को हमने आपको दिखाया कि इनका जो है कास्ट सर्टिफिकेट के कारण इनका जो फॉर्म है उसे रिजेक्ट किया गया है, तो यहाँ पर देखिए आपके पुराना जो सर्टिफिकेट है वो ऑलरेडी यहाँ पर अपलोडेड है, जिसको आप देख सकते हैं। लेकिन जो भी आपका रिजेक्ट होगा, जैसे जाति के कारण इनका रिजेक्ट है तो नया वाला इनका जो कास्ट सर्टिफिकेट है उसको आपको अपडेट कर कर आपको यहाँ से क्या करना, अपलोड कास्ट सर्टिफिकेट या आपका इनकम रिजेक्ट है तो इनकम को यहाँ से आपको क्या करना, अपडेट करना है। साथ ही साथ अगर आपको रेसिडेंट सर्टिफिकेट रिजेक्ट है जिस कारण से आपका फॉर्म रिजेक्ट हुए तो उसको भी यहाँ से आपको अपडेट कर देना है। जैसे हमको इनका कास्ट अपलोड करना है तो यहाँ से अपलोड वाले पे क्लिक करेंगे, जहाँ भी आपका सर्टिफिकेट होगी उसको यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। सर्टिफिकेट नंबर आप यहाँ से चुनेंगे, जैसे किस साल बना है वो ईयर यहाँ से डालेंगे। सर्टिफिकेट नंबर की लास्ट डिजिट जो होगी उसको डालेंगे और सर्टिफिकेट कब बना है वो जानकारी को डालना है। एक ऑप्शन मिलता है अपडेट कास्ट सर्टिफिकेट, जिस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको मिलेगा अप्लाई फॉर स्कॉलरशिप, जिस पर क्लिक करेंगे। लेकिन ध्यान रखेंगे जब आप अपनी डिटेल को अपडेट करते हैं तो आपको वेट करना है, पुनः स्टेटस चेक करना है। इस प्रकार आपकी जो है स्टेटस है वो डन होगी, जैसे इनकम इनका डन हो चुका है। इसी अनुसार फिर जो कास्ट आपका है वो रिजेक्ट है तो फिर यहाँ पर पेंडिंग आपको देखने को मिलेगा और जैसे ही ये पेंडिंग आपका डन में बदलेगा फिर आप यहाँ से जाकर फॉर्म को आप अप्लाई करेंगे, अप्लाई फॉर स्कॉलरशिप पे जाकर। तो ये इसका कुल प्रोसेस था वैसे बच्चों के लिए जिन्होंने पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप अप्लाई किया है, किसी कारण से उनका फॉर्म रिजेक्ट हो चुके हैं, आईडी पासवर्ड आ चुका है तो लॉगिन कर कर आप अपनी डिटेल को अपडेट कर सकते हैं। आईडी पासवर्ड नहीं मिला है तो आपको वेट करना है, आईडी पासवर्ड आपको मिलेगा, पुनः अपनी डिटेल को अपडेट करेंगे और अपडेट होने के बाद आपको पुनः वेट करना है अपना वेरिफिकेशन के लिए। जैसे वेरिफिकेशन डन होगी फिर आप जो है अपना स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं, आपको भी मौका मिलेगा, आपको परेशान नहीं होना है। मैं आशा करता हूँ ये जानकारी आपको बेहद पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो इसे लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें आने वाली सारी अपडेट के लिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।